बिहार के दंगल में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोरंजन भारती। आज बिहार के दंगल में आपको एक ऐसे नेता से मिलवा रहा हूं जो कि बहुत ज़्यादा सुर्खियों में नहीं रहते हैं, चुपचाप अपना काम करते हैं। मीडिया भी शायद उनको बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं देता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं सीपीआई एमएल के महासचिव Dipankar Bhattacharya की। इनके बारे में कहा जाता है कि ये अपना काम चुपचाप करते रहते हैं, गरीब गुरबा मजदूर किसानों के हक की लड़ाई लड़ते रहते हैं और इस बार महागठबंधन में तीसरे सबसे बड़े पार्टनर हैं। तीस सीटें इनको दी, तीस सीटें जो लेफ्ट पार्टीज को दी गई हैं उसमें से अधिकतर सीटें जो है उन्नीस सीटें इनके हिस्से में आई है और ये एक बहुत बड़ा आंकड़ा है। तो दीपांकर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया NDTV से बातचीत करने के लिए आपने वक्त निकाला है। मेरा सबसे पहला सवाल यही है कि बिहार के इस चुनाव में कहा जा रहा है कि माले यानी CPI ML versus CPI versus CPM हो रहा है, क्या ये सच है?
Male versus CPI versus CPM बिल्कुल ऐसा नहीं है। इस बार पहली बार तो ऐसा हुआ कि 2015 में माले प्लस सीपीआई प्लस सीपीएम था और इस बार Male plus CPI plus CPM plus RJD plus कांग्रेस, तो महागठबंधन बना, कहीं कोई वर्सेस का सवाल ही नहीं है और एक निर्णायक गठबंधन बना। लोग तो कह रहे हैं कि देर आया ये गठबंधन, लेकिन बहुत दुरुस्त आया है, क्योंकि NDA से लड़ने के लिए जिस तरह के एक राजनीतिक दिशा चाहिए और एक क्लैरिटी चाहिए, वो इस गठबंधन के पास है। और मुझे तो लगता है कि इस बार ये गठबंधन अपने आप में बिहार के चुनाव में एक गेम चेंजर है।
कन्हैया कुमार को लेकर के बड़ा कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। ये कहा जा रहा है कि कई लोग जो हैं आपकी पार्टी के या फिर बाकी जो लोग हैं वो नहीं चाहते हैं कि कन्हैया आके आपके यहाँ प्रचार करें। तो मेरा सवाल इसी को लेकर के था, ये कंफ्यूजन की स्थिति क्यों बनी हुई है?
नहीं नहीं, कौन लोग ऐसी बात कर रहे हैं? हमें लगता है कन्हैया जी, देखिए सीपीआई के पास छः सीट है, बेगूसराय से कन्हैया लोकसभा चुनाव लड़े थे, बेगूसराय में चार चार लेफ्ट के उम्मीदवार हैं। तो कन्हैया अगर थोड़ा बेगूसराय में लगे हुए हैं अपनी पार्टी के सीपीएम के जीत को सुनिश्चित करने के लिए, मुझे तो बिल्कुल जैसे राजू जी हमारे जो लोकसभा के उम्मीदवार थे आरा से, हमने बिल्कुल उनको आरा में ही केंद्रित करके रखा, वो पूरे बिहार में नहीं प्रचार कर रहे थे। तो ये तो एक लोगों की अपनी अपनी समझ है, कुछ लोग इसमें स्टोरी ढूंढते, इसमें कोई स्टोरी नहीं है।
आपने कहीं कहा है कि ये चुनाव जो है गेम चेंजर होने वाला है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि आपका कभी RJD के साथ कोई गठबंधन नहीं रहा, आप इस बार RJD के साथ मिलकर चुनाव लड़ा लड़ रहे हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, आपको याद होगा चंद्रशेखर की हत्या की थी, आरोप था जो है शहाबुद्दीन पर। शहाबुद्दीन हम हमेशा RJD में रहे, लालू यादव के करीबी रहे, अब आप उसी पार्टी के साथ गठबंधन कर रहे हैं, क्या आप चंद्रशेखर की शहादत को भूल गए?
देखिए, किसी भी चीज़ को भूलने का कोई सवाल नहीं है, लेकिन सवाल है कि हम अतीत में तो जीते नहीं हैं, जीते हैं वर्तमान में और हमारे सामने रहता है भविष्य का सवाल। तो इसलिए जिस दौर में बिहार में RJD की सरकार थी, अकेले हम नहीं विरोध कर रहे थे, बिहार में बहुत सारे लोग विरोध कर रहे थे, व्यापक जनता विरोध भी कर रही थी कभी कभी कभी। आज का जो दौर है पंद्रह साल से नीतीश जी का, और ख़ास तौर पे जब से 2014 में मोदी जी दिल्ली में आए, और उससे भी खास ये जो कोरोना काल में लॉकडाउन में जो मार लोगों को झेलनी पड़ी, सबसे ज़्यादा पीड़ा, और पीड़ा के साथ साथ मैं कहूँगा लोग अपमानित महसूस कर रहे हैं। तो बिहार में NDA को रोकना, NDA को हराना, हमने सोचा कि ये बहुत बड़ा एक काम होगा और बिहार के लिए भी ज़रूरी है। और NDA का, NDA को अगर हम रोक लेते हैं बिहार में तो पूरे देश के लिए ज़बरदस्त एक संदेश जाएगा। आज देश में लोकशाही खतरे में, संविधान खतरे में है, कानून का शासन खतरे में है, तो वैसे में बहुत ज़बरदस्त एक संदेश बिहार से इस बार देश को मिलेगा।
दूसरा सवाल यह है कि जिस RJD के साथ जा रहे हैं उसके पीछे एक बॉगी है, मतलब उसके पीछे एक इतिहास है। यदि आप RJD के शासन की बात करेंगे तो लोगों को लालू राबड़ी के पंद्रह साल की शासन की याद आती है और आपको मालूम है उस बारे में क्या नहीं कहा गया, जंगल राज से लेकर बहुत चीज़ कहा गया। तो क्या आपको लगता है कि जनता उस लालू राबड़ी याद को एकदम भूल चुकी है और अब अब आप जो उनके साथ गए हैं आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं?
नहीं, नकारने की बात ही नहीं हम कर रहे हैं। क्यों नकारेंगे लोगों के पास? बल्कि कुछ लोग ये समझते हैं कि पब्लिक है वेरी शॉर्ट मेमोरी, और जैसे मोदी जी तो उससे भी शॉर्ट मेमोरी ढूंढते हैं। मोदी जी सोचते हैं कि अच्छे दिन भी लोग भूल गए, मोदी जी सोचते हैं कि काला धन भी लोग भूल गए, और एकदम पंद्रह बीस दिन, पच्चीस दिन, हर पच्चीस दिन में नया जुमला लेकर के चले आएंगे। वो सोचते हैं कि लोगों को छः महीना पुराना भी याद नहीं है। हम तो ऐसे हैं ही नहीं, हम तो समझते हैं कि लोगों को इतिहास भी याद रहता है, सब कुछ याद रहता है। तो इसलिए इस समय पिछले पंद्रह साल, पिछले पंद्रह साल के बाद भी हम आपको तीन बात कह रहे हैं। पंद्रह साल से नीतीश जी शुरू में बहुत उम्मीद जगी थी विकास को लेकर, सुशासन को लेकर, वो सारी उम्मीद धीरे धीरे खत्म हो गई बिहार में। सेकेंडली, जब मोदी जी आए और डबल इंजन की सरकार की बात हुई, अब लोग कह रहे हैं डबल इंजन फेलियर है। ऐसा नहीं कि एक इंजन फेल कर गया दूसरे इंजन बिहार को आगे बढ़ा रहा है, दोनों इंजन डबल इंजन फेलियर है, डबल किडनी फेलियर की तरह। तो ये बिहार के लिए बहुत खतरनाक है और लोग कह रहे हैं डबल बुलडोजर भी है।
तेजस्वी को आपने एक तरह से as a chief minister candidate स्वीकार कर लिया है, क्या आपको लगता नहीं कि उनमें अनुभव की कमी है?
देखिए, तेजस्वी को तो हम देख रहे हैं कि इस चुनाव में तेजस्वी भी एक फैक्टर बन गए हैं, नौजवानों को पसंद आ रहा है क्योंकि बिहार एक संक्रमण के दौर में है और वो बिल्कुल एक फ्रेश नया चेहरा लोगों को अच्छा लग रहा है। जहाँ तक हम हम तो उम्मीद करते हैं जो संकल्प पत्र बना है इसमें एक पहली बार बिहार में जो एजेंडा बना है चुनाव का, ये देखने लायक है कि इस दौर के सारे आंदोलन के पॉपुलर जो मुद्दे हैं वो मुद्दे एजेंडे में आ गए हैं। तो एजेंडे में आना ये अपने आप में आंदोलनों की एक बड़ी जीत है और इस एजेंडा का लागू होना ये आंदोलनों की दूसरी बड़ी जीत होगी। और हमें तो निश्चित तौर पर ये भरोसा है कि जब ये एजेंडा तैयार किया गया है तो एजेंडा लागू भी होगा और हमारी पूरी भूमिका इसी में होगी कि एजेंडा बनाने में भी हमारी भूमिका रही है, एजेंडा को लागू करवाने में और एजेंडा को आगे बढ़ाने में भी भाकपा माले की और वामपंथ की पूरी भूमिका होगी।
आपके ऊपर एक आरोप है आपके पार्टी के ऊपर कि आप किसान, मजदूर, मजलूम, दबे कुचले लोगों की राजनीति करते हैं और उनको उकसा करके आप कास्ट वार करते हैं, इसका क्या जवाब देंगे आप?
ये तो एक बहुत बड़ा झूठ हमारे खिलाफ फैलाया गया और कुछ समय तक इस झूठ पर कुछ लोगों ने यकीन भी कर लिया था, लेकिन इस बार के बिहार का चुनाव आपको बता देगा कि लोग इस झूठ को समझ चुके हैं। लोग जानते हैं कि माले किसी कास्ट वर्ग की पार्टी नहीं है, माले डेमोक्रेसी की पार्टी है, माले हिंसा करने वाली पार्टी नहीं है, माले हिंसा झेलने वाली पार्टी है।
आपके लिए बड़ा दुश्मन कौन है बिहार में, बीजेपी या Nitish Kumar? सीधा सा सवाल है मेरा।
हम अलग करके देख हम अलग करके देखते ही नहीं है दोनों को। ये पता नहीं अलग क्यों किया जा रहा है। Nitish Kumar जी बिहार में मुख्यमंत्री बन ही नहीं सकते थे अगर भारतीय जनता पार्टी का सहारा नहीं मिलता। और भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में भी, यहाँ तक कि अमित शाह के इंटरव्यू तक अमित शाह ने कहा कि नीतीश जी को कुछ कम भी सीटें मिल जाए, Nitish Kumar जी ही हमारा चेहरा है, मुख्यमंत्री है। इसलिए दोनों के बीच में भले बीजेपी का जो आखिरी प्रचार आया उसमें कोविड प्रोटोकॉल के तहत जो दूरी, दो गज की दूरी, हमने देखा कि उसमें मोदी जी की फोटो है और नीतीश जी की फोटो गायब है, दो गज या दो मील की दूरी उन्होंने बना ली। तो ये दूरी की व्याख्या तो वो लोग देंगे, लेकिन ये एक गलत प्रचार करने की कोशिश है कि अगर मान लीजिए कुछ अगर हार जाए तो सब कुछ ठीक रहा, नीतीश जी पर फोड़ना है, ये बिल्कुल गलत होगा। हमने साफ कहा कि नीतीश जी अलग नहीं है, मोदी जी अलग नहीं है, एक सिक्के के दो पहलू है और दो इस सिक्के का नाम है NDA, जो सिक्का बिहार में और चल नहीं पाएगा।
आपको पता है बिहार के हर गली नुक्कड़ पे राजनीति ही जो है बहस की जाती है, डिस्कस किया जाता है, पान का दुकान हो, चाय का दुकान हो। अब एक बात जो बिहार में डिस्कस किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री ने छह रैली कर दी बिहार में, Chirag Paswan का नाम ही नहीं लिया। एक कंफ्यूजन की स्थिति जो है उन्होंने छोड़ दी है लोगों के दिमाग में। और जो रिपोर्ट आ रहे हैं फर्स्ट फेज के बाद उसमें ऐसा है कि कि अधिकतर LJP को वोट गया है, जहां पर LJP के लोग वहां पर JDU के खिलाफ थे।
हाँ, तो यही तो इस बार बात हो गई कि ये लोग सबसे ज़्यादा कहते थे कि हमें गठबंधन चलाना आता है, और गठबंधन धर्म इस शब्द का भी मेरे ख्याल से इजाद भारतीय जनता पार्टी वालों ने एक ज़माने में किया था। और इस बार आप देखेंगे कि इधर जो गठबंधन बना है कांग्रेस का, राजद का, माले का, सीपीआई सीपीएम का, ये गठबंधन एकजुट है, और उधर जो NDA का गठबंधन है उसमें बिखराव है, विभाजन है, आपस में अविश्वास है, और दो गज नहीं पता नहीं कितने मीलों की दूरी आपस में बन गई है।
बिहार के इस चुनाव के बारे में यह भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे यंग लीडर हैं इस चुनाव में और एक पूरी पीढ़ी जो है वो चली गई है और तेजस्वी हैं, दूसरी तरफ चिराग हैं और ढेर सारे लोग भी जो है चुनाव मैदान में हैं जो युवा हैं। आपको क्या तेजस्वी या चिराग इन सब के नेतृत्व पर भरोसा है?
हाँ, अगर आपने आपने तेजस्वी जी का नाम लिया, आपने चिराग का नाम लिया, माले में भी अब करीब करीब आधा दर्जन, और जा, जाहिर सी बात है कि माले में लोग दूसरे तरीके से आगे बढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ हम लोगों के पास वैसे नहीं है, तो यहाँ छात्र आंदोलन से, नौजवान आंदोलन से, किसान मजदूर आंदोलन से कार्यकर्ता का निर्माण होता है, नेताओं का निर्माण होता है। और वैसे नेता इस बार बहुत सारे चुनाव में, संदीप सौरभ से लेके मनोज मंजिल से लेकर अजीत कुशवाहा से लेकर यहाँ जितेंद्र पासवान है भोरे में, तो एक से एक नौजवान नेता। तो ये बिल्कुल सही आपने कहा, सही पकड़ा कि इस बार का चुनाव बिहार में एक जनरेशन शिफ्ट हो गया है।
और अंत में एक अंतिम सवाल, 19 सीट आपको मिली है, तीन विधायक हैं आपके, फर्स्ट पेज की पोलिंग हो गई है, आपका असेसमेंट क्या है?
देखिए, हमने शुरू में कह दिया कि एक भी सीट हारने वाली सीट नहीं है, लेकिन हर सीट में, किसी भी सीट में हम जीत को तय मान करके नहीं चलेंगे, हर सीट में लड़ाई है। और पहले चरण के बाद जो आकलन है, अच्छा ही आकलन है, और पूरे पार्टी के लिए भी और महागठबंधन के लिए हमें लगता है पहले चरण में महागठबंधन ने निर्णायक बढ़त ले ली है और अगले दो चरण में बढ़त और बढ़ेगी और लगभग बिहार का ये चुनाव सील होते जा रहा है।
Dipankar Bhattacharya जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने चुनाव के इस वक्त में समय निकाला हमसे बात करने के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।